हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं सुरेश एक बार फिर से SURESH ACADEMY में आपका स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं EMRS Eklavya model residential school 2023 की टीजीटी और पीजीटी की सारे सब्जेक्ट की पोस्ट के लिए teaching aptitude का एक मॉडल पेपर लेकर आए हैं, क्योंकि आपको पता है सारी पोस्ट के लिए एक जनरल पेपर तो होना ही है, जिसमें भाई आपकी क्या है हिंदी और इंग्लिश क्वालिफाइंग नेचर की आने वाली है। इसके साथ ही जीके जनरल अवेयरनेस आने वाली है और आपका क्या आने वाला है teaching aptitude भी आने वाला है 10 नंबर का, तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाती है। तो जो आज की क्लास में लेकर आया हूँ, क्योंकि आपको पता है teaching aptitude के आपके एग्जाम में 10 क्वेश्चन आने वाले हैं, 10 क्वेश्चन 10 नंबर के आने वाले हैं। तो हूबहू वैसा ही एक पेपर में मॉडल पेपर आपके लिए लेकर आया हूँ, पूरे 10 क्वेश्चन लेकर आया हूँ और जिस टाइप के आपके एग्जाम में आने वाले हैं बिल्कुल उसी टाइप के क्वेश्चंस में लेकर आने वाला हूँ, लेकर आया हूँ दोस्तों। सो शुरू करते हैं आज की क्लास, आज का मॉडल पेपर शुरू करते हैं। ये रहा आपके सामने आज का पहला क्वेश्चन दोस्तों, ये रहा आपके सामने। सो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, एक शिक्षार्थी अर्थात छात्र की शैक्षिक उपलब्धि में शामिल है। तो जो एक छात्र होता है उसकी जो शैक्षिक उपलब्धि होती है, एकेडमिक जो उपलब्धि होती है, उसमें क्या-क्या शामिल होता है। सो दोस्तों एक छात्र जो होता है उसकी शैक्षिक उपलब्धि में उसका ज्ञान, उसका क्या भी ज्ञान और जो उसकी समझ होती है, समझ, इसके साथ ही उसके अंदर जो कौशल होता है, कौशल और उसे सीखने का जो दृष्टिकोण होता है, ये सारी चीज़ें शैक्षिक उपलब्धि को प्राप्त करने में शामिल होती हैं एक शिक्षार्थी के लिए। सो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होने वाला है दोस्तों वो होने वाला है ज्ञान और समझ, कौशल और सीखने का दृष्टिकोण, अर्थात ए और बी हमारे ऑप्शन नंबर सी में दिया है, तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों। सो दोस्तों जैसे कि क्वेश्चन मैं ये करा रहा हूँ, सेम टू सेम क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं दोस्तों, लगभग इस टाइप के ही क्वेश्चन आने वाले हैं। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा आपके सामने दोस्तों। एक बच्चे द्वारा कक्षा की परीक्षाओं में अच्छा प्रदर्शन ना कर पाने के कारण हमें यह विश्वास हो जाता है क्या? क्या विश्वास हो जाता है? क्या मूल्यांकन उद्देश्यपूर्ण है और विफलताओं के स्पष्ट रूप से पहचान करने के लिए इसका उपयोग किया जा सकता है, ये होना चाहिए। या पाठ्यक्रम शिक्षा शास्त्र और मूल्यांकन प्रक्रियाओं पर प्रतिबिंबित करने की आवश्यकता होती है, या सिस्टम कितनी भी कोशिश कर ले कुछ बच्चों को असफल माना जाता है, ऐसा होता है, या बच्चे कुछ क्षमताओं और कमियों के साथ पैदा होते हैं, ये बात हम कह सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर एक बच्चा कक्षा में, कक्षा की जो परीक्षाएँ हो रही हैं उसमें अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पा रहा है, तो इसका रीज़न ये नहीं है, हम उसके लिए ये नहीं कहेंगे कि ये बच्चा मतलब असफल ही होगा, ये पढ़ने लिखने में अच्छा नहीं है, ये क्या है, पढ़ने में अच्छा नहीं है, ये बात हम बिल्कुल भी नहीं कहेंगे, ये बात कहनी गलत है। और हम ये भी नहीं कह सकते कि जो बच्चे होते हैं उन कुछ बच्चों के अंदर कमियां होती ही होती हैं, तो ये बात भी हम बिल्कुल नहीं कह सकते दोस्तों, ये बात भी हम बिल्कुल नहीं कह सकते। सो दोस्तों हम जो कह सकते हैं वो ये बात कह सकते हैं, कभी-कभी क्या होता है कुछ बच्चों को ना समझ आने की रीज़न ये भी होता है, परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त ना करने का ये भी रीज़न होता है दोस्तों। कभी-कभी जो टीचर की जो शिक्षा शास्त्र को मैनेजमेंट करने की जो, जो टीचिंग प्लान होता है, एक्चुअली जो शिक्षक का टीचिंग प्लान होता है उसमें भी थोड़ी चेंजेस करने पड़ सकते हैं। एक्चुअली कभी-कभी टीचिंग प्लान भी सही ना होने की वजह से बच्चे को समझ में नहीं आता है, जिस वजह से वो परीक्षा में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाता है, या किसी और रीजन की वजह से ही बच्चा हो सकता है परीक्षा में अगर अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पा रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि बच्चा, बच्चे के अंदर कमी है या बच्चा असफल ही होगा, कभी पास सफल हो नहीं सकता। ये बात कहना बिल्कुल भी गलत हो जाता है दोस्तों। सो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल राइट आंसर होने वाला है मेरे अकॉर्डिंग वो होने वाला है ऑप्शन बी। ऑप्शन बी क्या, पाठ्यक्रम शिक्षा शास्त्र और मूल्यांकन की प्रक्रियाओं पर प्रतिबिंबित करने की आवश्यकता है। क्या भी जो उसका पाठ्यक्रम है उसको देखना है कि वो किस टाइप का पाठ्यक्रम है, उसके लेवल का है नहीं है, और है तो उसे किस टाइप का टीचिंग प्लान चाहिए, टीचिंग जो प्लान है उस, उसी के अकॉर्डिंग बनाना चाहिए हमें, जिससे कि सारे बच्चों को समझ आए और जो उसका शिक्षा शास्त्र है, टीचिंग प्लान और मूल्यांकन प्रक्रिया है उस पर हमें ज़्यादा जोर देना चाहिए। जो उसकी मूल्यांकन प्रक्रिया से हम क्या करेंगे, जो बच्चे के अंदर की जो कमी है, जिस वजह से वो परीक्षा में अच्छे अंक नहीं पा पा रहा है या जो वो चीज़ों को नहीं समझ पा रहा है, इन सब चीज़ों को देखने के लिए हम मूल्यांकन करेंगे। और सबसे अच्छा मूल्यांकन आपको पता है कौन सा मूल्यांकन होता है दोस्तों, रचनात्मक मूल्यांकन, जो कि हम जो कि हम कब करते हैं भाई, कक्षा के दौरान करते हैं, पढ़ाते टाइम करते हैं। सो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन बी होने वाला है दोस्तों। सो दोस्तों आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और दोस्तों अगर आपको क्लास पसंद आ रही है तो क्लास को क्या करेंगे आप, लाइक करेंगे। क्लास को क्या करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों के साथ क्या करेंगे भाई दोस्तों, शेयर करेंगे, क्योंकि आपको पता है शेयर करने से हमारा ज्ञान जो है बढ़ता है। और इसके साथ ही अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को क्या करेंगे भाई, सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। चैनल को क्या करेंगे भाई दोस्तों, सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे चैनल को। सो दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं भाई, ये रहा आपके सामने। जब कोई रसोइया खाना पकाने के दौरान भोजन का स्वाद लेता है तो यह एक तरह का हो सकता है। क्या हो सकता है? अधिगम का आकलन हो सकता है, या अधिगम के लिए आकलन हो सकता है, या अधिगम और आकलन दोनों हो सकते हैं, अधिगम के रूप में आकलन हो सकता है। सो दोस्तों, मैं इन सबको, अधिगम का आकलन, अधिगम के लिए आकलन और आकलन और अधिगम और अधिगम के रूप में आकलन, इन सब चीज़ों को मैं बहुत अच्छे से आपको समझाने वाला हूँ। और दोस्तों मैं ये आशा करता हूँ जिस टाइप से मैं समझाऊंगा आप हो सकता है आगे कभी ना भूल पाए। सो दोस्तों पहले तो मैं आपको बता दूं, ये जो अधिगम का आकलन होता है इसे हम कह सकते हैं योगात्मक आकलन। योगात्मक आकलन आपने सुना होगा, योगात्मक आकलन। और जो अधिगम के लिए आकलन होता है इसे हम कह सकते हैं रचनात्मक आकलन। क्या कह सकते हैं? रचनात्मक आकलन। और जो अधिगम के रूप में आकलन होता है ये होता है प्रमाणिक आकलन, इसे हम प्रमाणिक आकलन कह सकते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब मैं आपको बता दूं तो ये जो अधिगम का आकलन होता है ये जब क्लास चलती होती है, जैसे मैं इस समय आपको पढ़ा रहा हूँ तो इस समय पढ़ाते टाइम पे मैं कुछ आपसे कुछ क्वेश्चन पुटअप करूंगा, कुछ क्वेश्चन बीच बीच में पूछता रहूंगा, तो उससे ये जो रचनात्मक, ये जो मूल्यांकन होगा वो कौन सा होगा भाई? रचनात्मक मूल्यांकन होगा। इससे क्या होगा, मैं पढ़ाते टाइम पे जो आपका आकलन कर रहा हूँ उससे कुछ क्वेश्चन पूछ रहा हूँ तो कुछ क्वेश्चन का आप आंसर दे पाएंगे, कुछ का नहीं दे पाएंगे, तो मुझे पता चलता जाएगा कि भाई आपको क्या समझ में नहीं आ रहा है, क्या आ रहा है समझ में। तो जो समझ में नहीं आ रहा है तो मैं और अच्छे ढंग से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। तो इस टाइप के जो आकलन होता है वो होता है दोस्तों रचनात्मक आकलन। ये क्या होता है? रचनात्मक आकलन। और जो अधिगम का आकलन होता है दोस्तों, इसको आप इस तरह से समझ सकते हैं, जैसे हमारी वार्षिक परीक्षा होती है ना, पूरी साल पढ़ाई करने के बाद जो वार्षिक परीक्षा होती है वो हमारा एक प्रकार का अधिगम का आकलन ही होता है। क्या होता है अभी? अधिगम का आकलन होता है। और जो अधिगम के रूप में आकलन, जो अधिगम के रूप में आकलन होता है तो दोस्तों हम अपने अंदर सुधार लाने के लिए, हम अपने अंदर सुधार लाने के लिए जो अधिगम करते हैं उसी को हम अधिगम के रूप में आकलन कहते हैं। For example mock test, mock test लगाना, जैसे कि अभी मैं आपको मॉडल पेपर लेकर आया हूँ, इसको आप मेरे बताने से पहले, मेरे आंसर बताने से पहले खुद लगाते जाएं। तो इस टाइप की जो आकलन जो होगा खुद से सीख रहे हैं, मतलब एक प्रकार से कह सकते हैं अधिगम के रूप में आकलन वो होता है, स्वयं आकलन भी कह सकते हैं। जो अधिगम के रूप में आकलन होता है उसे हम क्या कह सकते हैं? स्वयं आकलन भी कह सकते हैं। तो अपने आप से मॉक टेस्ट लगाना और फिर हम अपने जो अधिगम है उसको और भी अच्छा बना लें, उसके लिए वो क्या होता है? अधिगम के रूप में आकलन होता है। और जो कोई कार्य चलता है उसके दौरान अगर आकलन किया जाता है, क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं, उस पर जैसे जो आकलन किया जाता है, कोई चीज़, कुछ चीज़ों को चेक किया जाता है, तो वो क्या होता है? अधिगम के लिए आकलन होता है। और जो पूरा पढ़ने के बाद, पूरा काम करने के बाद, उसके बाद जो एक प्रकार का एग्जाम होता है तो वो जो होता है वो योगात्मक आकलन होता है दोस्तों। एक बार मैं आपको फिर से बता दूं, जैसा कि आप देख रहे हैं इस क्वेश्चन में, जब कोई रसोइया खाना पकाने के दौरान, आप देख रहे हैं दौरान, खाना पकाने के दौरान भोजन का स्वाद लेता है। और जैसे कि अभी मैंने बताया, जो हम जैसे मैं अभी इस समय आपको पढ़ा रहा हूँ, तो पढ़ाने के दौरान में अगर मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछ रहा हूँ और आप उसका जवाब दे रहे हैं और फिर मैं आपको चेक कर पा रहा हूँ कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। इसी प्रकार से एक जब रस, जो रसोइया होता है वो खाना जब पका रहा है तो उस दौरान भोजन को चेक करके देख रहा है, तो इसका मतलब वो क्या कर रहा है अभी, अधिगम के लिए आकलन कर रहा है। क्या कर रहा है दोस्तों, दौरान आ गया मतलब अधिगम के लिए आकलन कर रहा है। जैसे कक्षा के दौरान जो आकलन होता है उसे हम क्या कहते हैं, अधिगम के लिए आकलन कह सकते हैं या रचनात्मक आकलन कहते हैं दोस्तों, या रचनात्मक आकलन कहते हैं। तो दोस्तों जो किसी भी प्रक्रिया के दौरान जो आकलन किया जाता है, टेस्ट किया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं, अधिगम के लिए आकलन कहते हैं। सो दोस्तों क्योंकि ये रसोई खाना पकाने के दौरान खाने को चेक कर रहा है तो ये क्या होगा, अधिगम के लिए आकलन होगा। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। और दोस्तों आशा करता हूँ आपको इस क्वेश्चन को अच्छे से समझ लिया होगा। एक बार मैं आपको फिर से बता दूं, जो हमारी पूरी साल पढ़ाई करने के बाद जो वार्षिक परीक्षा होती है वो जो आकलन होगा वो अधिगम का आकलन हो जाएगा। और जो कक्षा के दौरान जो आकलन होता है, कौन सा भी दौरान जो आकलन होता है कक्षा के दौरान या किसी प्रक्रिया के दौरान जो आकलन होता है वो अधिगम के लिए आकलन होता है। और अधिगम के रूप में आकलन वो होता है जैसे हम मॉक टेस्ट देते हैं, मतलब स्वयं स्वयं आकलन जो होता है, हम अपने आप को सुधारने के लिए जो आकलन करते हैं, जैसे मॉक टेस्ट देना या मॉडल पेपर लगाना, ये क्या होता है, अधिगम के रूप में आकलन हो जाता है। और इस क्वेश्चन का जो है राइट आंसर वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दोस्तों, अधिगम के रूप में आकलन, अधिगम के लिए आकलन हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और दोस्तों मैं आपसे कहना चाहूँगा, अगर आपको क्लास पसंद आ रही है, आपको इसका एक्सप्लेनेशन अगर पसंद आया है तो आपको क्या करेंगे, क्लास को लाइक करेंगे, अपने दोस्तों के साथ क्या करेंगे भाई, शेयर करेंगे। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को क्या कर लेंगे भाई, सब्सक्राइब भी जरूर कर लेंगे, चैनल को चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे अगर आप चैनल पे नए हैं तो। दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने दोस्तों, एक छात्र की शैक्षिक उपलब्धि डैश कारकों पर निर्भर करती है। तो जो छात्र की शैक्षिक उपलब्धि होती है, जैसा कि अभी मैंने आपको पहले क्वेश्चन में भी बताया था, उसमें क्या-क्या चीज़ शामिल होती हैं, जैसे मैंने आपको बताया ज्ञान, समझ और कौशल, ये सब हमारे शामिल होते हैं शैक्षिक उपलब्धि को पाने के लिए। ये सब क्या होते हैं, शामिल होते हैं शैक्षिक उपलब्धि के लिए। लेकिन अभी हमसे पूछा गया इसके जो कारक हैं वो क्या-क्या हो सकते हैं। तो दोस्तों इसके कुछ मनोवैज्ञानिक कारण भी होते हैं। कैसे होते हैं भाई, मनोवैज्ञानिक कारण भी होते हैं, सामाजिक कारण भी होते हैं। क्या होते हैं दोस्तों, सामाजिक कारण भी होते हैं और पर्यावरणीय भी कारण होते हैं। जो शैक्षणिक उपलब्धि को प्राप्त करने के जो कारक हो सकते हैं वो पर्यावरणीय कारक भी हो सकते हैं और कुछ प्रभावशाली कारक भी हो सकते हैं।
ठीक है दोस्तों। सो दोस्तों हम कह सकते हैं इस क्वेश्चन में हमारा प्रभावशाली दिया है, पर्यावरण दिया है और जैव सामाजिक दिए हैं। तो इस टाइप से हम कह सकते हैं उपरोक्त सभी, ये सारे कारक हमारे क्या है भाई, शैक्षिक उपलब्धि को कारक, इन कारकों पर निर्भर करती है हमारी शैक्षिक उपलब्धि। शैक्षिक उपलब्धि हमारी इन सारे कारकों पर निर्भर करती है, मनोवैज्ञानिक कारण, सामाजिक कारण, पर्यावरणीय कारण कारक और जैव सामाजिक और प्रभावशाली कारक, इन सब कारकों पर हमारी शैक्षिक उपलब्धि निर्भर करती है। और इसमें जो शामिल हो सकता है शैक्षिक उपलब्धि को प्राप्त करने के लिए जो शामिल होगा वो क्या होगा, ज्ञान, समझ, कौशल, ये सब शामिल होगा, जो कि आपको मैंने पहले क्वेश्चन में ही बता दिया दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा एक उपयुक्त रचनात्मक मूल्यांकन कार्य नहीं है? इसमें हमसे क्या पूछा भी, उपयुक्त रचनात्मक कार्य, रचनात्मक मूल्यांकन कार्य नहीं है। सो दोस्तों आपको पता है, जैसा कि अभी मैंने बताया किसी प्रक्रिया के दौरान, क्या बताया था अभी, किसी प्रक्रिया के दौरान जो मूल्यांकन किया जाता है वो हमारा कौन सा होता है अभी, रचनात्मक मूल्यांकन होता है। कौन सा होता है अभी दोस्तों, रचनात्मक मूल्यांकन होता है। जैसे कि अभी मैंने बताया इस समय जो कक्षा के दौरान जो मूल्यांकन किया जाता है वो कौन सा होता है, रचनात्मक मूल्यांकन होता है। जैसा कि इस समय मैं आपसे जो मूल्यांकन करूंगा वो क्या होगा, रचनात्मक। जैसे मैं आपसे कुछ खुले सिरे वाले ओपन एंडेड क्वेश्चंस पूछूंगा तो सारे बच्चे अलग-अलग जवाब देंगे, है ना। तो इस टाइप के क्वेश्चंस पूछना क्या होगा, रचनात्मक मूल्यांकन का एक भाग होगा। परियोजना कार्य देना, आपको ऑब्जर्व करूंगा मैं, तो ये भी क्या होगा, रचनात्मक मूल्यांकन का कारण जो है कार्य होगा। लेकिन छात्रों को रैंकिंग करना, मतलब कौन सा छात्र मतलब ज़्यादा तेज पढ़ने वाले, जो पढ़ने में तेज बच्चे हैं उनको एक ग्रुप में कर दिया, जो धीमे हैं, जो धीमे हैं जिन्हें ज़्यादा कुछ आता जाता नहीं उन्हें अलग ग्रुप में कर देना, रैंकिंग इस टाइप से रैंकिंग करना क्या हो जाएगा भाई, गलत हो जाएगा। तो ये रचनात्मक मूल्यांकन का कार्य नहीं है। तो हमसे यही पूछा है कौन सा रचनात्मक मूल्यांकन का कार्य नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। छात्रों की रैंकिंग हम नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं करेंगे, और यही हमसे हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि हमसे नहीं पूछा गया है दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ये रहा आपके सामने। थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं जिससे कि इसके सारे ऑप्शंस दिख जाएं दोस्तों। तो ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा आपके सामने दोस्तों। मूल्यांकन उद्देश्यपूर्ण है यदि, मूल्यांकन उद्देश्यपूर्ण है यदि, कब होता है मूल्यांकन उद्देश्यपूर्ण? कि जब यह छात्रों के बीच डर और तनाव पैदा करता है? बिल्कुल नहीं। मूल्यांकन, अगर हम कोई भी मूल्यांकन करते हैं तो उसका उद्देश्य ये थोड़ी ना होता कि हम बच्चों के अंदर डर और तनाव पैदा करें। और दोस्तों साथ ही मैं आपको बता दूं, teaching aptitude से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आ रहा है तो दोस्तों उसमें बच्चे के लिए क्या भाई, छात्र के लिए अगर नेगेटिव बातें हैं, अगर कोई भी नेगेटिव बातें होंगी तो वो ऑप्शन होगा नहीं, आप ये समझ लीजिएगा वो ऑप्शन तो नहीं होगा। जो पॉजिटिव चीज़ें होंगी वो ऑप्शन हो सकता है बिल्कुल राइट। तो देख, देखते हैं दोस्तों, छात्रों के बीच डर और तनाव पैदा करने वाली तो बात नेगेटिव हो जाती है, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगी।
दूसरा, ये छात्रों के साथ साथ शिक्षकों के लिए प्रतिक्रिया के रूप में कार्य करता है, बिल्कुल ये बात हो सकती है, ये तो पॉजिटिव ही बात है कहीं ना कहीं। और ये वर्ष के अंत में केवल एक बार किया जाता है, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं किया जाता। छात्रों की उपलब्धियों के बीच अंतर करने के लिए तुलनात्मक मूल्यांकन, बिल्कुल नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, option number B will be the right answer दोस्तों। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा आपके सामने दोस्तों। सीखने से सीखने शिक्षक से सीखने पर जोर स्थानांतरित किया जा सकता है, मतलब शिक्षक सीखने के लिए जोर स्थानांतरित बच्चों पर कैसे कर सकते हैं, किस प्रकार से, कौन सा तरीका बिल्कुल सही हो सकता है। क्या रट्टा सीखने को प्रोत्साहित बच्चों से ये कहें कि भाई हम आपको हमने ये काम जो दिया है इसका रट्टा मार के आइए, तो रट्टा मारने वाली बात तो भी निगेटिव होती है। और मैंने आपको बताया टीचिंग एप्टीट्यूड में कोई अगर उल्टी सीधी बेकार बातें अगर की जा रही हैं तो वो निगेटिव होती हैं, वो ऑप्शन आपका नहीं होने वाला है। जैसा कि आपको पता है मैंने टैग वर्ड वाली सी टेट के लिए एक टैग वर्ड वाली क्लास कराई थी, तो उसमें निगेटिव उसमें निगेटिव और पॉजिटिव वर्ड मैंने कराए थे, तो उसमें जो निगेटिव है वो ऑप्शंस नहीं होते हैं हमारे राइट, और जो पॉजिटिव होते हैं वो ऑप्शन हमारे राइट होते हैं, आंसर होते हैं। तो ललाट शिक्षक को अपनाने वाली बिल्कुल नहीं, परीक्षा परिणाम पर ध्यान केंद्रित करने वाली बिल्कुल नहीं, लेकिन बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र को अपनाकर ये बात बिल्कुल सही है। बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र को अगर हम अपना लेंगे तो उससे क्या होगा, बच्चे सीखने पर जोर उनका स्थानांतरित हो जाएगा, क्योंकि बच्चों को इस टाइप से समझाया जाएगा, बाल केंद्रित रूप से इस, इस टाइप से समझाया जाएगा जिससे कि बच्चे समझें, मतलब उनकी मनोविज्ञान को समझ के उनको समझाया जाएगा, ना कि ऐसे कह दिया कि बच्चों इसको रट के लाना है, ललाट शिक्षक से मतलब पढ़ना है, इस टाइप से नहीं। या फिर हम ये भी नहीं कहेंगे कि भाई आपका एग्जाम है, एग्जाम के लिए आपको पढ़ना ही पढ़ना है, वैसे आप पढ़ो ना पढ़ो, इस टाइप की बिल्कुल भी बात हम नहीं करेंगे। बच्चों को सीखने पर जोर देंगे, बच्चे कैसे सीखेंगे, खुद से समझ सकेंगे कैसे, इस चीज़ पर हम जोर देने की कोशिश करेंगे दोस्तों। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा मूल्यांकन का प्रकार नहीं है। सो दोस्तों जो जिसमें नहीं होता है उसे आप मार्क कर लिया करिए, जिससे कि कभी-कभी बहुत बार ऐसा होता है कि इसकी वजह से हम नहीं नहीं देख पाते हैं तो उसका गलत आंसर दे देते हैं। तो मूल्यांकन का प्रकार नहीं होता है ये हमसे पूछा गया है। सो दोस्तों मैं आपको बता दूं, मूल्यांकन के जो प्रकार होते हैं, औपचारिक, औपचारिक होता है भी, औपचारिक भी होता है, योगात्मक भी होता है, योगात्मक भी होता है भी, रचनात्मक भी होता है, मैंने अभी आपको बताया था, है ना। और ये सीसीई भी मतलब कहीं ना कहीं कह सकते हैं। सीसीई क्या होता है दोस्तों, सीसीई मैं आपको बता दूं, continuous and comprehensive education, C for continuous and comprehension education, CCE होता है। और दोस्तों मूल्यांकन का प्रकार नहीं है ये हमसे पूछा गया, तो मानदंड, जो मानदंड होते हैं वो मूल्यांकन का प्रकार नहीं है दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर ए ही क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर होने वाला है दोस्तों। तो आगे बढ़ते हैं next question, operation black board कार्यक्रम प्राइमरी स्कूलों में किससे संबंधित है? किससे संबंधित है? ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड जो कि प्राइमरी स्कूलों में यूज किया गया, ये किससे संबंधित है, मतलब किस चीज़ पर जोर दिया गया ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड में। सो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड है, ये जो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड है ये कब आया था भाई? उन्नीस सौ सतासी में आया था। कब आया था दोस्तों? उन्नीस सौ सतासी में आया था। और इसमें प्राइमरी स्कूलों की जो शिक्षा है उसके स्तर को उठाने की बात की गई थी। उसके स्तर को क्या किया गया था? उठाने की बात की गई थी। ठीक है दोस्तों, तो इसका डायरेक्ट आप राइट आंसर लगा दे सकते हैं option number A. Option number A शिक्षा का स्तर उठाने की बात की गई थी। और दोपहर के, और ये हमारे ऑप्शन क्या हो जाएंगे, बिल्कुल गलत हो जाएंगे। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने दोस्तों। शिक्षक का मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए? शिक्षक का जो मुख्य उद्देश्य होना चाहिए क्या होना चाहिए, ये हमसे पूछा गया है। क्या उसका उद्देश्य ये होना चाहिए कि छात्रों की परीक्षा उत्तीर्ण करने के लिए तैयार करें? बिल्कुल नहीं, अभी मैंने आपको बताया था। अच्छे नोट्स निर्देशित करने? बिल्कुल नहीं। विषय से संबंधित आवश्यक जानकारी? बिल्कुल नहीं। विद्यार्थियों को सोचने की शक्ति का विकास करना, जो शिक्षक का मुख्य उद्देश्य होता है विद्यार्थियों के सोचने की शक्ति का विकास करना होता है मुख्य उद्देश्य एक अच्छे शिक्षक का। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल राइट आंसर होने वाला है दोस्तों। सो इतने ही क्वेश्चन थे। कितने क्वेश्चन थे भाई? इतने ही क्वेश्चन थे। सो दोस्तों अगर दोस्तों आपको आज की जो मैंने क्लास कराई है, जो मॉडल पेपर कराया है, आपको लग रहा है कि सर ऐसा ही Teaching Aptitude का जो पोर्शन है वो लगभग ऐसा ही आने वाला है, पूरे के पूरे दस क्वेश्चन मैंने आपको कराए हैं तो पूरे के पूरे दस क्वेश्चन ही आपके एग्जाम में आएंगे। और इस टाइप के ही अगर आएंगे, आपको ऐसा लग रहा है तो आप क्या करेंगे, क्लास को लाइक करेंगे। क्या करेंगे दोस्तों, क्लास को लाइक करेंगे, अपने दोस्तों को साथ क्या करेंगे, शेयर करेंगे। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को क्या करेंगे भी, सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। सो थैंक यू दोस्तों।